नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में आपन एक पैरलाइसिस का केश डिसकस करेंगे यह बकरी का बच्चा जो अपने को दिखाई दे रहा है इसके चारों पैरों में पैरलाइसिस था यह पसुपालक इसको ले के आ पान आई है परंतों पीछे वाले पैर अभी भी इसके वजन नहीं ले पा रहे हैं तो इस किट का ट्रीटमेंट अपन रेगुलर कर रहे हैं ताकि यह अच्छे से चल पाए अच्छे से खड़ा हो पाए तो जो लोग नहीं है अपने चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब पर बैल आइकन को दबा दीजिए अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट पर तो देखिए दोस्तों पैरलाइसिस की जो कंडिशन होती है वह नर्वाइन डिसोर्डर है नियूरॉन्स की प्रोब्लम नारू की प्रोब्लम की वज़ए से ऐसा होता है तो इसको ट्रीट करने के ल 3 है उसके अलावा अपन इसको विटामिन कोम अमेक्स दे सकते हैं एञा पूस्टर ससकते हैं और लिंटर ससे प्रोपर गरम पानी से मासाज कर सकते हैं ऐसनल की से चल पाए तो यहां पर देखिए इसके अपने इंजेक्शन लगाया नर्वाइन टोनिक का एक इंजेक्शन लगा देंगे अपन विटामिन कोंप्लेक्स का और एक अपन इसके लगा देंगे पैन किलर का ताकि अगर किसी प्रकार का कोई दर्द हो तो वो रिकवर हो जाए और यह चल पाए तो यह पैरलाइसिस का एक केस है जो कि जनम से पैरलाइस था यह बच्चा देखिए यहां पर इसको रेगुलर यह पसुपालक अपने होस्पिटल पर इसको ला रहे है डेली रूम का इसको साइधा भी मिल रहा है थोड़ा यह चलने में समर्थ हो जाएगा आगे वाले पैर इसके प्रोपरली काम करने लग गए हैं पर आंको पीछे वाले पैर उसे वजन नहीं ले पा रहा ह तो देखिए इसके मैंने थोड़ा पेन के लग लगाया है ताकि अगर पेन की कंडिशन कुछ हो तो यह रिकवर कर जाए तो इस केट का अपड़ने इस प्रकार से ट्रीटमेंट किया है देखते हैं यह रिकवर हो पाता है यह नहीं अगले वीडियो में अपन जरूर देखेंगे डिसकस करेंगे कितने इसकी रिकवरी होती है थैंको